PBNS G20 podcast. आज का विषय है W20 की दूसरी अंतर्राष्ट्रीय बैठक जयपुर में संपन्न। वैश्विक स्तर पर महिलाओं को सशक्त बनाने और आत्मनिर्भर बनाने के लिए कई अहम प्रयास किए जा रहे हैं। बता दें कि वर्तमान में भारत G20 की अध्यक्षता कर रहा है। इसी कड़ी में दूसरी महिला ट्वेंटी यानी W20 की अंतर्राष्ट्रीय बैठक का आयोजन राजस्थान के जयपुर में किया गया था। W20 की दो दिवसीय बैठक 13 से 14 अप्रैल तक जयपुर में आयोजित की गई। इस बैठक में महिलाओं को सशक्त बनाने और उनकी स्थिति में सुधार करने पर चर्चा हुई। जयपुर में हुई महिला ट्वेंटी की ये बैठक महिलाओं के नेतृत्व में विकास से उनकी प्रयुक्त क्षमता को बढ़ाना, समावेशी और सतत भविष्य का निर्माण भविष्य पर केंद्रित थी। आइए जानते हैं W20 बैठक से जुड़े सभी पहलुओं को। बता दें कि जयपुर में संपन्न हुई W20 की दो दिवसीय बैठक में G20 संगठन के 18 देशों की 120 महिला नेताओं ने विचार विमर्श किया। इस दौरान सभी महिला नेता स्त्री पुरुष असमानता से जुड़े मुद्दों और वैश्विक स्तर पर महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण व महिलाओं से जुड़े कई अहम मुद्दों पर विचार रख रहे थे। भारत अपनी समृद्ध संस्कृति और विरासत को दिखाने के लिए G20 की बैठक देश के कोने कोने में आयोजित कर रहा है। इसी सिलसिले में W20 की दूसरी बैठक भारत की पिंक सिटी जयपुर में आयोजित की गई। इस दौरान W20 के सभी विदेशी प्रतिनिधियों ने जयपुर में आमेर के किले का दौरा किया। आमेर का किला गुलाबी और पीले बलुआ पत्थरों से बना है और एक विस्तृत परिसर का हिस्सा है जो आगंतुकों को आकर्षित करता है। भारत में W20 agenda के पाँच प्राथमिकता वाले क्षेत्र थे। पहला, उद्यमिता क्षेत्र में महिलाओं की भागीदारी बढ़ाना। दूसरा, जमीनी स्तर पर महिला नेतृत्व। तीसरा, लैंगिक डिजिटल विभाजन को कम करना। चौथा, शिक्षा और कौशल विकास और परिवर्तन निर्माताओं के रूप में महिलाएँ। और पांचवा, लड़कियों के लिए जलवायु लचीलापन कार्रवाई करना शामिल है। भारत में होने वाली W20 Inception meet में महिलाओं को सभी क्षेत्रों में भागीदारी बढ़ाने के लिए इन्हीं पाँच मुद्दों पर चर्चा करनी थी। भारत ने महिलाओं के विकास में महिलाओं के नेतृत्व वाले विकास में तेज़ी से परिवर्तन देखा है। नए भारत के विजन में देश के सतत विकास की यात्रा में महिलाओं की बराबर की भागीदारी है। भारत की अध्यक्षता के दौरान W20 बैठकों में सहयोग से चलाने और लैंगिक समानता को और गति प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने की परिकल्पना की गई है। महिला ट्वेंटी समूह ने भारत के विभिन्न राज्यों में हज़ारों महिलाओं के साथ 50 से अधिक जन भागीदारी कार्यक्रम आयोजित किए। हाल ही में जन भागीदारी के तहत सूरत साड़ी वॉकथॉन का आयोजन किया गया, जिसका आयोजन गुजरात के सूरत में किया गया था। महिला सशक्तिकरण और फिट इंडिया सहित अन्य मुद्दों पर जागरूकता फैलाने के लिए वॉकथॉन में महिलाओं की भारी संख्या में भागीदारी देखी गई।
G20 के तहत महिला ट्वेंटी की पहली बैठक 27 से 28 फरवरी 2023 को महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजीनगर, जिसे पहले औरंगाबाद कहा जाता था, में आयोजित हुई। इस बैठक के दौरान केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने इस बात पर ज़ोर दिया था कि W20 India एक समावेशी, निर्णायक और कार्रवाई उन्मुख एजेंडा तैयार करने के लिए काम करेगा। आइए अब जान लेते हैं क्या है W twenty. W twenty G twenty के तहत एक आधिकारिक जुड़ाव समूह है, जिसके तहत पूरी दुनिया में लैंगिक समानता और महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण को बढ़ावा देना है। इसे 2015 में तुर्की की G20 अध्यक्षता के दौरान स्थापित किया गया था। इसका प्राथमिक उद्देश्य ये सुनिश्चित करना है कि लैंगिक विचारों को G20 चर्चाओं में मुख्य धारा में शामिल किया जाए और नीतियों और प्रतिबद्धताओं के रूप में G20 नेताओं की घोषणा में अनुवादित किया जाए। उल्लेखनीय है कि भारत ने इंडोनेशिया से W20 का कार्यभार संभालने के बाद W20 India ने ज्ञान और नेटवर्क भागीदारों के रूप में विभिन्न संगठनों के साथ 15 से अधिक समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं, जिस पर खरा उतरने के लिए भारत में W20 2023 का उद्देश्य दुनिया भर में महिलाओं की स्थितियों को सुधारने के लिए समाधान प्रदान करना है। बता दें कि भारत की G20 अध्यक्षता के दौरान W20 के अध्यक्ष संगीत नाटक अकादमी के अध्यक्ष डॉक्टर संध्या पुरेचा हैं। G20 से संबंधित सभी खबरों और जानकारियों के लिए विजिट कीजिए न्यूज़ ऑन एयर और prasar bharati न्यूज़ सर्विस पर। धन्यवाद।